हेलो बच्चों, हमारे सपने हमारी औकात से बड़े हैं, हमारे सपने हमारी औकात से बड़े हैं, लेकिन उन्हें पाने के लिए हम, लेकिन उन्हें पाने के लिए हम अपनी जिद पर अड़े हैं। उन्हें पाने के लिए हम अपनी जिद पर अड़े हैं। ठीक है बच्चों, सपने हमेशा औकात से बड़े देखने चाहिए और उन्हें पाने के लिए हमेशा जी जान लगा देनी चाहिए, यानी अपना जिद होना चाहिए, जुनून होना चाहिए कि हम उस सपने को पूरा कर सके। ठीक है बच्चों, क्योंकि सपना तो वह चीज़ है जो इंसान को सोने भी नहीं देता है। ठीक है बच्चों, तो इसी कॉन्सेप्ट को आगे बढ़ाते हुए आज हमारा नया टॉपिक है IUPAC nomenclature, IUPAC नामकरण। ठीक है, देखो बच्चों क्या होता है कि हम जब ORGANicchemistry की बात करते हैं तो ORGANicchemistry में हम नामकरण तो करते हैं, मतलब रिएक्शन पढ़ते हैं, लेकिन रिएक्शन हमसे हो नहीं पाता है। क्यों नहीं हो पाता है रिएक्शन? उसका कारण ये होता है कि हम उस रिएक्शन में क्रियात्मक समूह को ही नहीं पहचान पाते हैं कि इस रिएक्शन का, इस रिएक्शन में हमें दिया गया कंपाउंड कौन सा है। तो इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है IUPAC nomenclature. तो इस टॉपिक में हम, इस टॉपिक में हम IUPAC nomenclature यानी IUPAC नामकरण के साथ-साथ हम यहाँ पे NEET और JEE में आए हुए pyqs भी सॉल्व करेंगे। ठीक है ना। तो यहाँ पे ये हमारे क्रियात्मक समूह है सारे, कार्बोक्सिलिक है, सल्फोनिक है, ये सभी क्रियात्मक समूह है, इन सभी का नामकरण पढ़ेंगे। लेकिन हमारे यहाँ सबसे पहले हमारे पास में जो क्रियात्मक समूह है कार्बोक्सिलिक अम्ल। कौन सा है बच्चों? कार्बोक्सिलिक अम्ल। अब इस कार्बोक्सिलिक अम्ल में यहाँ देखिए आप, इसका फॉर्मूला होता है C double O H. Carboxylic अम्ल का फॉर्मूला सी डबल ओ एच, ठीक है ना, या लिख सकते हो आप इसको C double bond O H. इस समूह का अनुलग्न यानी सफिक्स होता है ओइक अम्ल। क्या होता है? ओइक अम्ल। ठीक है बच्चों, यहाँ पे नामकरण में हमेशा ध्यान रहे बच्चों कि फॉर्मेट को हमेशा ध्यान में रखना है। फॉर्मेट आपको पकड़ में आ गया तो गलती बिल्कुल नहीं होगी। देखो यहाँ पे संयोजकता फ्री है, वैलेंसी फ्री है, इस वैलेंसी पे हम जोड़ते हैं आर। क्या जोड़ते हैं? आर। आर का मतलब होता है कार्बन की संख्या, जो दो भी हो सकती है, दस भी हो सकती है, कितनी भी हो सकती है। हम यहाँ पे इस आर को, आर को यहाँ पे लिखते हैं एल्केन के द्वारा। किसके द्वारा लिखते हैं बच्चों? एल्केन के द्वारा। ठीक है, अब एल्केन के द्वारा लिख दिया। अब उसके बाद में ये जो समूह है, इस समूह का जो अनुलग्न होता है वो होता है ओइक अम्ल। क्या होता है बच्चों? ओइक अम्ल। तो यहाँ पे इस समूह का जो अनुलग्न है वो आपके पास में है ओइक अम्ल, ओइक अम्ल। तो इन दोनों को हमने जोड़ दिया तो एल्केन प्लस ओइक अम्ल, ये बन गया बच्चों प्यारे एल्केनोइक अम्ल, एल्केनोइक अम्ल। ये हो गया हमारा इसका फॉर्मेट।
एल्केनोइक अम्ल। अब जैसे इस आर का वैल्यू आपके पास में सपोज आपके पास में है थ्री कार्बन्स और आगे आपका फॉर्मूला क्या है, सी डब्ल्यू एच, ठीक है। तो IUPAC ये कहती है कि क्रियात्मक समूह के अंदर कार्बन है तो वो भी काउंट होगा। तो क्रियात्मक समूह के अंदर कार्बन है, देखो वन टू थ्री फोर, तो हमारे पास कार्बन श्रृंखला हो चुकी है फोर कार्बन्स की। कितने की हो चुकी है बच्चों प्यारे? फोर, ठीक है ना। अब देखो फोर कार्बन्स की है तो हम इसके लिए चार कार्बन के लिए लिखते हैं ब्यूट। क्या लिखते हैं बच्चों? ब्यूट। तो हमारे पास में एल्केन हो गया ब्यूटेन। क्या हो गया बच्चों प्यारे? ब्यूटेन। प्लस यहाँ पे जोड़ना है इस क्रियात्मक समूह का अनुलग्न ओइक अम्ल, तो क्या हो गया? ब्यूटेनोइक अम्ल। क्या हो गया बच्चों प्यारे? ब्यूटेनोइक अम्ल। क्लियर? ठीक है। अब इसको थोड़ा आगे बढ़ाते हैं और इसमें थोड़ा सा मिर्च मसाला थोड़ा ऐड कर देते हैं, यानी एग्जाम्पल को थोड़ा स्पाइसी बना देते हैं। ठीक है बच्चों। हाँ जी, देखो बच्चों स्पाइसी कैसे बना रहे हैं हम। इस क्रियात्मक समूह में, हम इस क्रियात्मक समूह में अदर फंक्शनल ग्रुप भी यहाँ पे इसकी कार्बन श्रृंखला में ऐड कर देते हैं। तो अदर फंक्शनल ग्रुप जैसे आपने ऐड कर दिया अल्कोहल OH, तो नंबरिंग, नंबरिंग हमेशा होती है मुख्य क्रियात्मक समूह से। मुख्य क्रियात्मक समूह यहाँ पे कार्बोक्सिलिक है और यहाँ पे प्रतिस्थापी में अल्कोहल है, ठीक है ना। तो कार्बोक्सिलिक यहाँ पे मुख्य क्रियात्मक समूह है, तो नंबरिंग हमेशा मुख्य क्रियात्मक समूह से होगी। तो one two sorry two three four five six, ठीक है बच्चों। अब कार्बन नंबर थ्री पे क्या जुड़ा हुआ है? OH, अल्कोहल, ठीक है ना। अल्कोहल तो जानते हो आप, हाँ। तो अल्कोहल यहाँ पे इस अल्कोहल क्रियात्मक समूह का प्रीफिक्स हमें यूज करना है क्योंकि ये प्रतिस्थापी है। क्या है ये? प्रतिस्थापी। तो इस अल्कोहल क्रियात्मक समूह का जो प्रतिस्थापी होता है वो होता है बच्चों हाइड्रोक्सी। क्या होता है बच्चों? हाइड्रोक्सी। तो यहाँ पे इसका पूर्व लग्न हम यूज लेंगे हाइड्रोक्सी। तो कार्बन नंबर तीन पे जुड़ा हुआ है तो हम लिखेंगे यहाँ पे थ्री हाइड्रोक्सी, थ्री हाइड्रोक्सी हो गया। उसके बाद में श्रृंखला कितने कार्बन की है? छः कार्बन की है। तो छः कार्बन के लिए हम क्या लिखेंगे? हेक्सेन प्लस ओइक अम्ल। क्या लिखेंगे? हेक्सेनोइक अम्ल। ठीक है बच्चों प्यारे, हेक्सेन प्लस ओइक अम्ल, हेक्सेनोइक अम्ल। तो थ्री हाइड्रोक्सी हेक्सेनोइक अम्ल। क्लियर बच्चों? अब आगे बढ़ते हैं। ये तो हो गया हमारा क्या, इसका नामकरण। अब हम ऐसे करते हैं, इस एग्जाम्पल को थोड़ा और ज़्यादा स्पाइसी कर देते हैं। आप कहो तो कर दें स्पाइसी, कर देते हैं। स्पाइसी का मतलब इसको थोड़ा और इंटरेस्टिंग बना देते हैं ताकि हम आप हमारा जो टारगेट है NEET और JEE उसको भी हम यहाँ पे क्लियर कर सके। ठीक है बच्चों, हाँ जी। अब देखो बच्चों, यहाँ पे हमने क्या किया, जो आपकी कार्बन श्रृंखला थी उसमें एक से ज़्यादा क्रियात्मक समूह ऐड कर दिए। देखो इधर C double bond O H, ठीक है बच्चों, सी एच टू, यहाँ पे आपके पास में साइनाइड ग्रुप जुड़ा हुआ है सी एन, और यहाँ पे आपके पास में जुड़ा हुआ है C H O aldehyde group, और यहाँ पे एक तो एल्कोहल है और एक क्या जुड़ा हुआ है एन एच टू एमीन, ठीक है। अब देखो हमेशा नंबरिंग होगी मुख्य क्रियात्मक समूह से, तो मुख्य क्रियात्मक समूह कौन सा है यहाँ पे, कार्बोक्सिलिक सी डब्ल्यू एच, बाकी ये सभी क्या हो गए, प्रतिस्थापी, ठीक है। अब यहाँ पे आप करोगे नंबरिंग, नंबरिंग हमेशा मुख्य क्रियात्मक समूह से होगी बच्चों, तो वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स, कितने कार्बन की चेन है बच्चों, सिक्स कार्बन की चेन है। तो यहाँ पे सिक्स कार्बन की चेन है, तो कार्बन नंबर थ्री पे देखो जो ग्रुप है वो साइनाइड ग्रुप है बच्चों, कौन सा है, साइनाइड। और साइनाइड ग्रुप का जो प्रीफिक्स होता है यानी जो उसका पूर्व लगन होता है वो होता है साइनो। क्या होता है बच्चों, साइनो, ठीक है। तो यहाँ पे कार्बन नंबर थ्री पे जुड़ा हुआ है, इसलिए लिखेंगे यहाँ पे थ्री साइनो। क्या लिखेंगे बच्चों, थ्री साइनो। उसके बाद में कार्बन नंबर चार पे यहाँ पे जुड़ा हुआ है एल्डिहाइड, तो इसका पूर्व लगन होता है बच्चों फॉर्मिल या ऑक्सो, ठीक है ना। तो कार्बन नंबर चार पे जुड़ा हुआ एल्डिहाइड, तो लिखेंगे यहाँ पे फोर फॉर्मिल। क्या होता है बच्चों, फोर फॉर्मिल। अब उसके बाद में आगे जो प्रतिस्थापित जुड़ा हुआ है एल्कोहल, तो एल्कोहल यहाँ पे देखो ओ एच है, इस एल्कोहल का पूर्व लगन होता है हाइड्रोक्सी। क्या होता है बच्चों, क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, हाइड्रोक्सी। तो लिखेंगे फोर हाइड्रोक्सी, फोर हाइड्रोक्सी। उसके बाद में कार्बन नंबर पाँच पे जुड़ा हुआ है एमीन, तो एमीन का पूर्व लगन होता है एमिनो, तो यहाँ पे लिखेंगे फाइव एमिनो। क्या लिखेंगे बच्चों, फाइव एमिनो। और सिक्स कार्बन की चैन है, तो सिक्स कार्बन के लिए हम लिखेंगे हेक्सेन प्लस ओइक अम्ल, हेक्सेनोइक अम्ल, ठीक है बच्चों। ये हो गया इसका नामकरण, ठीक है। आप इस एग्जाम्पल को थोड़ा और भी स्पाइसी कर देते हैं ताकि हम NEET और JEE के क्वेश्चनों तक पहुंच सके, ठीक है ना। क्योंकि कुछ प्रकार, कुछ इस प्रकार से भी आपके वहाँ NEET और JEE में प्रश्न आते हैं, तो आपको सॉल्व करना है, करना है, ठीक है बच्चों। तो देखो बेटा, यहाँ पे आपको सॉल्व करते हैं इस प्रकार, कुछ ऐसे लेते हैं पर्वत श्रृंखला, जिग जैग लाइन, पर्वत श्रृंखला। तो इस पर्वत श्रृंखला में हमने क्या किया, एक तो यहाँ पे डबल बॉन्ड ऐड कर दिया और यहाँ पे प्रतिस्थापी भी जोड़ दिया हमने। देखो साइनाइड जोड़ दिया, सी एच ओ जोड़ दिया, एन एच टू एमीन जोड़ दिया, फिर एक और एन एच टू जोड़ दिया। ठीक है, हमेशा डिसाइड तो वही है कि हमेशा सबसे पहले होगी नंबरिंग, और नंबरिंग होगी उस क्रियात्मक समूह से जो मेन क्रियात्मक समूह है श्रृंखला में आपके वरीयता क्रम सारणी में सबसे पहले है। तो कार्बोक्सिलिक से यहाँ पे नंबरिंग होना है, तो कार्बोक्सिलिक सी डब्ल्यू एच है, तो देखो one two three four five six seven eight, आठ कार्बन की श्रृंखला है। तो देखो यहाँ पे आठ कार्बन की श्रृंखला हो गई। अब यहाँ पे ये सभी समूह आपके प्रतिस्थापी हैं और प्रतिस्थापी समूह का हमेशा लेते हैं पूर्व लग्न। तो कार्बन नंबर थ्री पे जुड़ा हुआ है साइनो, तो लिखेंगे थ्री साइनो। उसके बाद में देखो बच्चों यहाँ पे जुड़ा हुआ है पांचवें कार्बन पे फॉर्मिल, तो लिखेंगे फाइव फॉर्मिल। एल्डिहाइड का पूर्व लग्न होता है फॉर्मिल, या ऑक्सो भी ले सकते हैं। यहाँ पे कार्बन नंबर सिक्स पे और सेवन पे जुड़ा हुआ है एमीन, तो six comma seven di amino. Di क्यों लगाया बच्चों? क्योंकि हमारे पास में दो एमीन है, जब एक जैसे दो हो तो क्या लगाते हैं? डाई। तो डाई एमिनो श्रृंखला कितने कार्बन की है? आठ कार्बन की है बच्चों। कितने कार्बन की है? आठ। तो आठ के लिए हम क्या लिखेंगे? ऑक्ट। उसके बाद में कार्बन नंबर थ्री पे देखो डबल बॉन्ड है, तो यहाँ पे लिखेंगे थ्री ईन, ऑक्ट थ्री ईन। उसके बाद में क्या लिखेंगे बच्चों? कार्बन नंबर तीसरे पे डबल बॉन्ड था तो ऑक्ट थ्री ईन। अब इस क्रियात्मक समूह का अनुलग्न होता है ओइक अम्ल, तो क्या हो गया? इनोइक अम्ल। ठीक है बच्चों, इस प्रकार से हुआ इसका नामकरण। ठीक है, अब हम इसी पे आगे इसको बढ़ाते हुए थोड़ा और ज़्यादा स्पाइसी कर देते हैं इसको बच्चों प्यारे, क्या कर देते हैं? स्पाइसी। ठीक है, तो हो जाए स्पाइसी क्वेश्चन, रेडी? ठीक है, तो देखो हम यहाँ पे आपके लिए NEET और JEE में आया हुआ क्वेश्चन लेते हैं। देखिए इधर क्वेश्चन आया आपका JEE mains, JEE mains, JEE mains में कब आया बच्चों? ये आया second September, second September first shift, first shift 2020 में आया क्वेश्चन है, 2020। ठीक है बच्चों, क्वेश्चन क्या आता देखो इधर, क्वेश्चन है हमारे पास में इस प्रकार से दे रखा है।
यहाँ पे सी एस थ्री है, इधर यहाँ पे सी डब्ल्यू एच यानी कार्बोक्सिलिक है आपके, और इस जगह डबल बॉन्ड है, ऊपर आपके यहाँ सी एच ओ है और आगे यहाँ पे सी एस थ्री है। कह रहा है कि दिए गए यौगिक का IUPAC नाम क्या होगा? दिए गए यौगिक का IUPAC नाम क्या होगा? यौगिक का IUPAC नाम क्या होगा? ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले तो हमें क्या करना है, मुख्य श्रृंखला का चयन करना है और उस श्रृंखला का चयन करना है जिसमें क्रियात्मक समूह भी शामिल हो, ठीक है ना। तो क्रियात्मक समूह यहाँ पे कार्बोक्सिलिक है, तो कार्बोक्सिलिक से आप यहाँ पे काउंटिंग करेंगे तो देखिए इधर यहाँ से तो वन, उसके बाद में बच्चों क्या टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, कितने कार्बन की चेन हो गई बच्चों? सिक्स कार्बन की चेन हो गई, ठीक है ना। अब देखो बच्चों यहाँ पे सिक्स कार्बन की चेन हो चुकी है। अब आपको पता है यहाँ पे एक तो एल्डिहाइड प्रतिस्थापी है और एक यहाँ पे मैथिल प्रतिस्थापी है, तो हमें यहाँ पे एल्डिहाइड प्रतिस्थापी को लिखा सबसे पहले, ठीक है ना। तो एल्डिहाइड प्रतिस्थापी यहाँ पे एल्डिहाइड का पूर्व लग्न हमने अभी बताया था आपको फॉर्मिल होता है, यस या नो बच्चों, बताए थे अभी। तो कार्बन नंबर फाइव पे यहाँ पे जुड़ा हुआ फॉर्मिल, तो हम लिखेंगे फाइव फॉर्मिल, फाइव फॉर्मिल। उसके बाद में देखो कार्बन नंबर टू पे क्या जुड़ा हुआ मिथाइल यानी मैथिल, तो हम लिखेंगे यहाँ पे three, sorry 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 two पे जुड़ा हुआ देखो टू मैथिल। उसके बाद में श्रृंखला कितने कार्बन की है बच्चों, सिक्स कार्बन की है, तो सिक्स कार्बन के लिए हम लेंगे भैया यूज हैक्स, हमने लिखा यहाँ पे हैक्स। उसके बाद में कार्बन नंबर थ्री पे क्या है, डबल बॉन्ड है, तो कार्बन नंबर थ्री पे डबल बॉन्ड है, इसलिए लिखेंगे यहाँ पे हैक्स थ्री ईन। ईन क्यों लिखा, क्योंकि कार्बन नंबर तीन पे डबल बॉन्ड है इसलिए लिखा। उसके बाद में ओइक अम्ल, तो क्या हो गया, इनोइक अम्ल, ठीक है बच्चों, इस प्रकार होगा इसका नामकरण। तो वहाँ पे इसका ऑप्शन दिया हुआ था बच्चों प्यारे, डी ऑप्शन दिया हुआ था। तो जहाँ पे जिन बच्चों का, जिन बच्चों को IUPAC नाम।